सदन की कार्रवाई शुरू होते ही नेता प्रतिपक्ष अखिलेश यादव सहित सपा रालोद के सदस्य सदन में सारी कार्रवाई रोककर प्रदेश की स्वास्थ्य सेवाओं के मुद्दे पर चर्चा कराए जाने की मांग को लेकर वेल में आकर नारेबाजी करने लगे। विधानसभा अध्यक्ष सतीश महाना द्वारा प्रश्नकाल के पश्चात इस मुद्दे पर चर्चा कराने का आश्वासन देने के बाद सपा के सदस्य शांत हुए और अपने स्थान पर वापस चले गए। प्रश्नकाल के बाद इसी मुद्दे पर नेता प्रतिपक्ष अखिलेश यादव ने कहा कि स्वास्थ्य सेवाओं को लेकर सरकार के किए जा रहे सारे दावे हवा हवाई हैं। नेता प्रतिपक्ष ने कहा कि सभी जांचें महंगी कर दी गई हैं। नेता प्रतिपक्ष ने सरकार को घेरते हुए कहा कि सरकारी अस्पतालों में न तो दवाएं हैं, न ही जांचों का कोई इंतजाम है। नेता प्रतिपक्ष के लगाए गए आरोपों के जवाब में नेता सदन और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि नेता प्रतिपक्ष द्वारा स्वास्थ्य सेवाओं को लेकर लगाए जा रहे आरोपों से पहले ये जान लेना चाहिए कि प्रदेश में चार बार सपा की सरकार रही है, तब उसने इस दिशा में क्या किया। उन्होंने कहा कि प्रदेश सरकार की बेहतर स्वास्थ्य सेवाओं का ही परिणाम है कि शिशु और मृत्यु दर में कमी आई है। मुख्यमंत्री ने कहा कि 2012-17 के बीच सपा सरकार के दौरान सबसे ज्यादा इंसेफ्लाइटिस में सबसे बच्चों ज्यादा बच्चों की मौत हुई है। मरने वाले बच्चों में अधिकांश अल्पसंख्यक दलित और पिछड़े वर्ग के बच्चे थे। सपा सरकार के दौरान कोई पीड़ित परिवार में किसी के आंसू पोंछने नहीं गया। जिस समय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ नेता प्रतिपक्ष के आरोपों का जवाब दे रहे थे, उस समय सदन में डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक भी मौजूद थे। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के इस जवाब से असंतुष्ट होकर सपा के सदस्य सदन से वॉकआउट कर गए। इससे पूर्व सपा सदस्यों द्वारा हंगामा करने पर संसदीय कार्य मंत्री सुरेश खन्ना ने कहा कि सदन की कार्रवाई तभी रोककर चर्चा हो सकती है जब प्रदेश के सामने कोई विषम परिस्थिति हो। मौजूदा हालात में ऐसी कोई समस्या नहीं है। उन्होंने कहा, स्वास्थ्य सेवाओं में व्यापक सुधार हो रहा है और लगातार जारी है। विपक्ष का मकसद केवल केवल हंगामा करना और सदन का समय बर्बाद करना है। आज सदन में सपा के वरिष्ठ सदस्य मनोज कुमार पांडे ने कल सपा सदस्यों को सदन की कार्रवाई में आने के दौरान पुलिस द्वारा रोके जाने का विशेषाधिकार का मामला उठाए जाने पर जिम्मेदार पुलिस अधिकारियों को सदन में बुलाकर कार्रवाई किए जाने की मांग भी की है। संसदीय कार्य मंत्री सुरेश कुमार खन्ना ने उनकी इस मांग को सिरे से खारिज करते हुए सदन की कार्रवाई में हिस्सा लेने से किसी को नहीं रोका, इसलिए ये विशेषाधिकार का मामला नहीं बनता है। उनके इतना कहते ही सदन के सारे सदस्य उत्तेजित होकर वेल पर आ गए और सरकार के खिलाफ नारेबाजी करते हुए धरने पर बैठ गए। शोर शराबे और हंगामे के बीच विधानसभा अध्यक्ष सतीश महाना ने सदन की कार्रवाई निष्पादित की और उसके बाद सदन की कार्रवाई कल तक के लिए स्थगित कर दी गई है। और अब समाचार विधान परिषद से। विधान परिषद विधान परिषद में सदन की कार्रवाई पूर्वाह्न 11 बजे सभापति कुंवर मानवेंद्र सिंह के सभापतित्व में शुरू हुई। प्रश्न प्रहर शांतिपूर्वक चला। शून्य प्रहर में सभा के लाल बिहारी यादव ने सोमवार को सदस्यों को विक्रमादित्य मार्ग स्थित समाजवादी पार्टी कार्यालय के निकट पुलिस बलों द्वारा सदन में भाग लेने से रोके जाने पर विशेषाधिकार हनन की सूचना दी। इस पर नेता सदन केशव प्रसाद मौर्य ने कहा कि पुलिस द्वारा किसी को भी सदन में आने से नहीं रोका गया है। ये सदस्य सड़क पर प्रदर्शन करने के बजाय सदन में आकर अपनी बात रख सकते थे। सदस्यों के सदन में आने में कोई व्यवधान नहीं था। प्रदर्शन के बहाने प्रदेश का माहौल खराब करने का प्रयास किया गया है।
प्रदर्शन में सदस्यों के अलावा भीड़ थी। सदस्यों का सदन में आने की अनुमति की आवश्यकता नहीं है। सदस्यों को सदन में आने के लिए वैकल्पिक व्यवस्था की गई थी, जिससे नागरिकों को असुविधा न हो। जिन्होंने इसका उल्लंघन किया, उनको रोका गया है। शिक्षा दल के ध्रुव कुमार त्रिपाठी ने प्रदेश में अनुसूचित जाति प्राइमरी पाठशालाओं में शिक्षकों और कर्मचारियों की नियुक्ति के संबंध में 23 फरवरी 2022 को नियम 110 के अंतर्गत कार्रवाई न किए जाने का मामला प्रश्न के रूप में उठाया। सभापति ने सूचना को आवश्यक कार्रवाई के लिए सरकार को भेज दिया। शून्य प्रहर में ही समाजवादी पार्टी के लाल बिहारी यादव, आशुतोष सिन्हा, डॉक्टर मान सिंह यादव ने 14 सितंबर 2022 को गोंडा में पुलिस कस्टडी में बिजली संविदा कर्मचारी की मौत का मामला कार्य स्थगन के रूप में उठाया। नेता सदन और उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य ने कहा कि मुकदमा दर्ज है, जांच हो रही है, कठोर कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने कहा कि जब अपराधियों और माफियाओं के खिलाफ कार्रवाई होती है तो सपा को दर्द होता है। हमारी सरकार में कानून का राज है, अपराधी प्रदेश से बाहर हैं। बसपा के भीमराव अंबेडकर ने प्रदेश के गरीबी रेखा के नीचे जीवन यापन करने वाले अंत्योदय पात्र गृहस्थी परिवारों को सरकार निःशुल्क राशन देने वाली योजनाओं को निरंतर लागू रखने का मामला कार्य स्थगन के रूप में उठाया गया। नेता सदन ने कहा कि हमारी सरकार गरीब कल्याण के लिए कृत संकल्पित है, सिर्फ गरीबों के कल्याण के लिए जमीन तक योजनाओं को पहुंचाने का काम करते हैं। शिक्षक दल के सुरेश कुमार त्रिपाठी, ध्रुव कुमार त्रिपाठी ने प्रदेश के सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में कार्यरत शिक्षकों का विनियमितीकरण और वेतन दिलाए जाने का मामला कार्य स्थगन के रूप में उठाया है। माध्यमिक शिक्षा मंत्री गुलाब देवी ने वेतन संबंध में कहा है कि वेतन रुका कहां रुका है, ये माननीय सदस्यों के साथ बैठकर विचार कर लें। उन्होंने कहा कि कारणों का पता लगाकर संबंधित अधिकारियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी। निर्दलीय समूह के राज बहादुर सिंह चंदेल, डॉक्टर आकाश अग्रवाल ने कानपुर नगर के Ramakrishna mission higher secondary school के प्रबंध तंत्र द्वारा अनुदान सूची से हटाकर सीबीएसई की मान्यता में परिवर्तित करने का षड्यंत्र किए जाने का मामला कार्य स्थगन के रूप में उठाया। माध्यमिक शिक्षा मंत्री गुलाब देवी ने कहा कि शिक्षा के प्रति सरकार पूरी तरह से गंभीर है, शिक्षा को आगे बढ़ाने के लिए कार्य कर रहे हैं, कोई बाधा नहीं आने दी जाएगी। अभी आप संदेह के घेरे में हैं, इससे बाहर निकलिए।